तो दोस्तों आज कि इस वीडियो में हम नाम लेंगे भाई का कराम मजी सिंग तो ये वाला हाइडा मेरे हाथ में है दूसरी मुर्गी ने दिया हुआ होगा है तो देखने रखा गल्ँखा हुगा है तो ये वह से गड़аетे हैं और दो ये रखे हुए हैं, तो इनको उबा लेंगे पानी में और अपने कबूत्रों को मुर्गों को खिला देगे, तो ये दोनों आंडे हमारी असील मुर्गी को है, और ये गोल्डन का है, देखें कलर में भी फार्क होता है, देख सकते हैं, आपके सामने हैं, तो ये कठे क कर आई है, और कुडुक है अभी तक, ये देखें, हमारी दूसरी मुर्गें पता नहीं कहा है, नहीं मिल रही घर में, ये देखें, ये बहर फिर रही थी, तो मुर्गा हमारा ये फिर रहा है, और मुर्गी असील, और ये मुर्गी, ये देखें, असील मुर्गी बहर फसल तो दाना पानी चूग लेती है यहां से अभी मैं गया था इनको वापस लाने के लिए कहां लेकर गई थी इसको उधर पड़ोसियों के घर तो दोस्तों यह कबुतार हमारी भती जी जाएना वापस लेने के लिए गई थी हमारे हमसायों के घर बैठ गया था इधर मेरे हमसायों का गार है तो यह वापस दे देते हैं कबुतार इनके साथ हमारी शर्ते नहीं है तो यह कबुतार ऊड़ गया था दोस्तों यहां पर देखें हमारी कबुतरी का अंड़ा यहां पर जो भोसा डाला था वो बैर निकाल दिया है कबुतरे हमार लगी हुए हैं रेस हैं अभी यह देखें वो हमारे दूसरे हमसाय के और यह इस हमसाय के यह देखें यहां पर उड़ा रहा है एक हमारा कबुतर वहां पर जाकर बैठ गया यह देखें तारों पर और इसका शोग करें जी इसका बुतर का तो देखें जी कबुतरों का शोग क तो दोस्तों अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें तो शुरू करते हैं आज की मज़धार वीडियो देखें जी आप माशाला सूरेज अभी धलने लगाए यह देख सकते हैं सूरेज अभी धलने लगाए और कबूतरों के रेसें देखें कितनी लगी हुई हैं और यह हमारा कबूतर हो रहा है यहां पर हमारे हमसायों के घर में बैठ गया है और यह हमारे हमसायों के गबूतर अभी उतरने लगे हैं देखें माशाला कितने सारे हैं तो रेसें लगी यह देखें कैसे नीचे उतर रहे हैं जैसे गिर रहे हूं यह देखें बड़ी तेजी के साथ आते हैं और नीचे बैठ जाते हैं हमारा कैमरा भी बलर मार रहे हैं देख सकते हैं यह देखें अब सही होता जा रहे हैं यह फिर से उड़ा दिये हैं जी यह उड़ गए देखें माशला कितने सारे हैं इधर भी उड़ रहे हैं यह देखें यह मिक्स होने वाले हैं यह देखें यह मिक्स हो गया है और देखें जी थोला सा ठांड का टैम होने वाला है तो इनक कठे होकर बैठने लग गए हैं ये देखें सारा दिन धूप होती है तो धूप पर बैठे रहते हैं अभी ये देखें कठे होकर बैठे हुए हैं और ये नीचे उतर रहे हैं इनके बूतर हमारे हमसायों के तो ये धूप पर इंजोई करते रहते हैं सारा दिन ये रखा हुआ जी और जी दुबारा से उड़ा दी हैं हमारे हमसायों कबूतर तो इनके साथ हमारी रेसे नहीं हैं इनका हम पकर लेंगे तो हम इनको वापस दे देंगे और ये हमारा पकड़ेंगे तो हमें वापस दे द उदर से नीचे उतराएं और हम लेने के लिए गए थे हमारी भतीजी गई थी और ले आई है वापस तो वापस कर देते हैं ऐसा कोई मसला नहीं है देखें दोस्तों इनको ठांड लगना शुरू हो गई है दोस्तों ठांड ही बहुत ज्यादा है तो क्या करें है ओ हो जलम कार दिया भई क्यों पकड़ा इसको दोस्तों यार आज की वीडियो में शौर हो तो माफ करना शौर बहुत है आज की वीडियो में क्योंके रेसें लगी हुए हमारे दोस्तों की तो वह चिला रहे है जोर-जोर से सीट्यां बजा रहे है और शौर लगा हुआ है तो आज की वीडियो को हैनल कर ले ले ना चाहे शौर भी हो ना तो दोस्तों कुछ को बंद करने लगे है भी और कुछ को उड़ाएंगे जो हमारे घार के पक्के हैं उनको उड़ाते हैं और जो न्यू हैं तो उनको अंदर बांध करेंगे खुड़े में मास्टर केज में तो इनको भी बांध करने लगे हैं जिसके पार काटे हुए हैं और जो उड़ नहीं सकते हैं जिसको लकवे की बिमारी है उनको नहीं उड़ करते हैं नीचे थोला सा चारा डाला हुए भोसा तो इसमें इनको बंद करते हैं जिनको बीमारी है ना लकवे की तो ये गरम होता है भोसा तो ये देखें ये बंद हो गए ये यहां पर बंद हो गए हैं लकवे वाले और बीमार कबूतर और जिनके पर अभी बंदे हुए हैं पाल काटे हुए हैं तो इसमें बंद कर दिये हैं ये देखें आंडा भी रखा हुआ है ये देखें तो इनको अभी नहीं उड़ाते हैं तो इनको बंद कर दिये हैं अंदर मास्टर केज में तो इनको उड़ाएंगे अभी गैचि दोस्तो कैसे प्यारे लग रहे हैं अभी इनको उड़ाने वाले है इसका बूतर का शौंक करें दोस्तोय बहुत ही प्यारा कबूतर है अर्वत तो इसको दोस्तो लकवे की बीमारी है तो इट गया अब वापस आ तो गया है खैर खैर जासे इसमें दोस्तों बिमार कबूतर हैं लकवे वाले इसमें जो है ना चारा डाला हुआ है गरम होता है ना वो तो इसलिए इन बिमार कबूतरों को यहां पर बंद करते हैं और हमारे जो भी नहीं उड़ सकते जो न्यू हैं और जिनके पर बंद हुए हैं तो उनको यहां पर बंद कर दिया है और यह कबूतर भी उड़ा रहे हैं तो दोस्तों यह न्यू कबूतर रहा हुआ है तो इसके पीछे लगे पड़े हैं तो दोस्तों वो कबूतर जो था ना वो निकल गया भी किसी के हाथ भी नहीं आया ना हमारे परोसियों के तो देखें कितने उड़ रहे हैं किसी के साथ भी नहीं मिक्स हुआ तो दोस्तों वो कबूतर जो न्यू आया हुआ था ना किसी के हाथ में नहीं आया ना हमारे ना ह अभी के लिए इजादा दीजिए दोस्तों, आला हाफीज।